देश भर में बेरोजगारी की समस्या आए दिन बढ़ती ही जा रही है। ऐसे में बिहार भी बेरोजगारी की मार झेलने में पीछे नहीं है। आपने देखा होगा कि बेरोजगार युवा अक्सर सड़कों पर उतरकर आंदोलन करते हैं। सारी तैयारी धरी की धरी रह जाती है जब पता चलता है कि कोई वैकेंसी निकली मगर उसे कैंसिल कर दिया गया। ऐसे में युवाओं का मनोबल तो टूट ही रहा है, साथ ही बिहार में रोजगार की उम्मीद भी खत्म होते जा रही है। ऐसे में एक राहत देने वाली खबर सामने आ रही है। जी हाँ, ये खबर युवाओं के लिए जोश भरने का काम कर सकता है। तो खबर क्या है आपको हम आगे की रिपोर्ट में बताएंगे। अब नमस्कार, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना, कैमरा पर्सन ओम प्रकाश के साथ। पिछले कई सालों में आपने देखा होगा कि बिहार के आधा से ज्यादा छात्र छात्राएं सरकारी विभागों में जाने के लिए तैयारी कर रहे होते हैं, चाहे वो पोस्ट चपरासी का हो या फिर क्लर्क से लेकर आईएएस आईपीएस का ही क्यों ना हो। आपको हर घर में एक सरकारी नौकरी की चाह रखने वाला छात्र मिल ही जाएगा। लेकिन अब धीरे धीरे समय के साथ बिहार के युवा और उनके परिवार की सोच भी बदलने लगी है। अब लोग समझने लगे हैं कि अगर पढ़ाई अच्छे से की जाए तो नौकरी अच्छी मिलेगी और फिर सैलरी पैकेज भी अच्छा खासा मिलता है। मतलब कि जितनी कमाई सरकारी नौकरी में होगी उतनी कमाई अब आप प्राइवेट नौकरी से भी कर सकते हैं और ये बिहार के लोग अब समझने लगे हैं। और यही वजह है कि अब बिहार के युवा भी मैनेजमेंट से लेकर आईटी डिपार्टमेंट तक की पढ़ाई करने लगे हैं। लेकिन आईटी और मैनेजमेंट में पढ़ने वाले युवाओं के लिए बिहार में ज्यादा रोजगार मिलते नहीं हैं, जिस वजह से उन्हें रोजगार के लिए पलायन करके बैंगलोर, हैदराबाद, चेन्नई और दिल्ली जैसे बड़े शहरों में अपने घर से दूर जाना पड़ता है। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। जी हाँ, आने वाले दिनों में बिहार भी एक बड़ा आईटी हब बनकर उभरने की तैयारी कर रहा है। बिहार में पटना, भागलपुर, दरभंगा में नए सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क यानी कि आईटी पार्क बनाए जा रहे हैं। साथ ही बक्सर में भी आईटी पार्क बनाने का प्रस्ताव दिया गया है। बता दें, दरभंगा में वुमेन्स आईटीआई के बगल में software technology park of India का भवन निर्माण तेजी से किया जा रहा है, जिसमें करीब नौ करोड़ अट्ठाईस लाख पचासी हजार रुपए लगाए जा रहे हैं। करीब दो एकड़ में इसका कैंपस होगा और सोलह हजार स्क्वायर फीट में इसका भवन बनकर दूसरा आईटी पार्क अक्टूबर तक तैयार हो जाएगा। इसके बन जाने के बाद मिथिला क्षेत्र के युवाओं को आईटी की जॉब ढूंढने के लिए बैंगलोर, हैदराबाद और चेन्नई जैसे बड़े शहरों में घर से दूर नहीं जाना होगा, बल्कि Wipro और Infosys जैसी पूरी दुनिया में प्रसिद्ध आईटी कंपनियां भी दरभंगा से अपना कारोबार कर सकेंगी। इतना ही नहीं बल्कि भारत सरकार की इस योजना में बीस कंपनियों के एक साथ काम करने की सुविधा भी दी जाएगी। दरभंगा के इस कैंपस में सारी सुविधाएं होंगी। काम करने वाले बस एक लैपटॉप लाकर काम की शुरुआत कर सकते हैं। इस आईटी पार्क के बन जाने से बिहार के युवाओं को आईटी खास तौर पर सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के जॉब के लिए बैंगलोर और हैदराबाद जैसे शहरों में नहीं जाना होगा। यहाँ से वे अपना स्टार्टअप शुरू कर सकते हैं। साथ ही बड़ी-बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनियां जैसे Wipro और Infosys भी यहाँ आ सकती हैं। इससे मिथिला के इलाके के लोगों को रोजगार भी मिलेगा। दरभंगा में बन रहे इस पार्क का नाम यानी कि इस आईटी पार्क का नाम software technology park of India है। भारत सरकार के इलेक्ट्रॉनिकी और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय से संचालित किया गया है ये पार्क। इस पार्क के बन जाने के बाद न केवल दरभंगा को फायदा होने वाला है, बल्कि यहाँ की प्रतिभा देश विदेश में अपना कमाल दिखाएगी। दरभंगा में बनने वाले आईटी पार्क का मॉडल बैंगलोर में बने आईटी पार्क जैसा है। अब दरभंगा के आईटी युवक दुनिया में किसी भी हिस्से से जुड़ने के लिए आईटी पार्क का सहारा ले सकते हैं। कुल मिलाकर जो लोग ज्ञान का फायदा उठाना चाहेंगे वो ज्ञान का फायदा उठाएंगे, जिन्हें उनके साथ जुड़कर फायदा उठाना हो वो भी फायदा उठा सकते हैं। इस काम के पूरा होने पर बिहार के विकास को एक तरह से अब पंख लगने वाला है। तो दरभंगा में बन रहे बिहार के दूसरे आईटी पार्क को लेकर आपकी क्या राय है, हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और साथ ही इस वीडियो को साझा भी करें ताकि लोगों को पता चल सके कि बिहार में भी विकास हो रहा है। तो इसी के साथ हमें दीजिए इजाजत और अन्य खबरों को जानने के लिए देखते रहें Janta Junction. धन्यवाद।